अक्ट्रिस निया शर्मा इंडस्ट्री का जाना भचाना नाम है इनकी अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है इन्हें अक्टिंग के अलावा उनकी बेबाग पर्सनालिटी और खूपसूर्ती के लिए भी पसंद किया जाता है अक्ट्रिस ने बीते दिनों लिप इंजेक्शन करवाने की बात स्वीकारी थी लेकिन अब उन्होंने इससे इनकार किया है पिंक विला से खास बातचीत में निया शर्मा ने बताया है कि अपने पिछले लिप इंजेक्शन वाले बयान पर चुप्पी तोड़ी जब उनसे पूछा गया कि क्या वहाँ अपने होटो को भरा हुआ दिखाने के लिए लिप इंजेक्शन का इस्तमाल करती है तो उन्होंने इससे इनकार किया और कहा लिप इंजेक्शन से मेरा मतलब ग्लॉस से था उन्होंने आगे कहा मैं मेकप की फील्ड से आती हूँ इसलिए मैंने इसे सामान्य रूप में लिया क्योंकि हर कोई इसके बारे में जानता होगा मुझे यह समझ में नहीं आया कि इस फील्ड में एक आम आदमी भी है जिसे पता है और कुछ लोगों को इस बारे में कोई जानकारी नहीं कि लिप इंजेक्शन क्या होता है मिया शर्मा ने आगे लिप इंजेक्शन के बारे में बताया तो लिप इंजेक्शन एक फिलर है जो आपको बहुत हलकी सी जंजनाहट देता है इससे एक जलन महसूस होती है, जो आपको होठोन का भरा हुआ होने का एसास देता है. मेरा यही मतलब था. मेरा मतलब लिप इंजेक्शन से नहीं था. मुझे एक इंजेक्शन लगता है और मैं बेहोश हो जाती हूँ. मुझे ऐसे इंजेक्शन कहां मिलेंगे? अगर मैंने लोगों को गुमरा किया है तो मुझे खेद है. मुझे लगा कि यह सब को पता होगा, लेकिन ऐसा नहीं था. दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करे, शेर करे. और ऐसी ही दिल्चस्प जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करे.